अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। और मैं स्टार्ट करने लगी हूँ आज का vlog. तो मॉर्निंग का मेरा सारा काम फिनिश हो गया था, ब्रेकफास्ट वगैरह, लंच वगैरह, ये पैक करना, ये सभी काम मेरे हो गए थे। उसके बाद में मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया था कीमे को, जो कि मैंने बाहर ग्राइंड करवा के मंगवाया था। उसको बॉईल करने के लिए रख दिया था और वो कुछ इस तरह से हो गया था। सारे मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए थे, काली मिर्च, लौंग, थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च मैंने यहाँ पर इसके साथ ही बॉईल कर लिया था। अब मैं इसको पीसने लगी हूँ और मुझे इसमें इसे पीसना था सिल पर, जो कि इसमें और ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मैं चाहती तो इसे इजीली मिक्सर में पीस सकती थी, ग्राइंड कर सकती थी, बट मैंने इसे सिल से पीसा था और सिल पर पीसने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इसकी कचौरियाँ लगती हैं। मैं बनाने वाली थी कीमे की कचौरी, तो इसलिए ये सभी मसालों को और कीमे को साथ में मिक्स करके मैं पीसते जा रही थी। और इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, मिक्सर में बहुत कम टाइम लगता है, बट फिर भी मैंने हाथ से ही इसको पीसा था, सिल और पत्थर से। और मुझे इसे पीसने में 25 to 30 minute लग गए थे इसको पीसने में। और काफ़ी अच्छे से ये पीस गया था, काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो गया था। कीमे की कचौरियाँ बनाने के बाद में मैंने और भी रेसिपीज़ बनाई थी, जैसे कि मैंने शामा टिक्की बनाई थी, कबाब बनाए थे और कोफ्ते भी बनाए थे। तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। सारी चीज़ें मैंने इस आज ही बनाई थी, तो मैं कल इंशाअल्लाह वो वाली वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो अभी फ़िलहाल मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने एक ही रेसिपी आपके साथ शेयर की है। और ये देखें, पीसने के बाद ये अच्छी तरह से मैंने इसको हाथ से मिक्स कर लिया है। हाथ से मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और इसमें थोड़ा सा मुझे सॉल्ट भी कम लग रहा था, तो मैंने थोड़ा सा सॉल्ट भी इसमें ऐड किया था। और सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने एक बाउल में इसको निकाल लिया है। और अभी मुझे यहाँ से क्लीनिंग करनी थी, सिल को मुझे अच्छी तरह से साफ़ करना था। ये देखें, और मैं पानी से इसको मैंने 2-3 बार अच्छे से साफ़ कर दिया है। उसके बाद मैंने टिश्यू पेपर से यहाँ से क्लीन कर दिया है, क्योंकि फ़र्श को एकदम डायरेक्ट मॉप से क्लीन करते हैं तो मॉप या कोई भी कपड़ा चिकना हो सकता था, क्योंकि मैंने कीमे को पीसा था यहाँ पर, तो इसलिए मैंने पहले टिश्यू पेपर से वो सारा ऑयल वगैरह जो था वो सारा एब्जॉर्ब कर लिया था वहाँ से, उस उसको अच्छे से साफ़ करने के बाद फिर मैंने मोप लगाया था। थोड़े से बर्तन इकट्ठा हो गए थे जो कि मैंने कीमा वगैरह बॉईल किया था उसके लिए। बाकी बर्तन मैंने सुबह वॉश कर दिए हैं और उन सभी बर्तनों को भी मैंने क्लीन कर दिया था। उसके बाद में मैंने सारी क्लीनिंग की थी, मोप लगाया था और मैंने सारी प्रिपरेशन करके रखी थी। बाकी सब चीज़ की, कोफ्ते की, शाम कबाब वगैरह सब की मैंने प्रिपरेशन करके रखी थी। और उसके बाद में शाम का अब ये टाइम हो गया था, मेरे हस्बैंड भी आ चुके थे, तो अब मैं बनाने लगी थी कचौरियाँ। तो ये देखिए मैं इस तरह से फिल कर रही हूँ कचौरियों को। थोड़ा सा आटा मैंने ले लिया है, ज़्यादा आटा मैंने नहीं लिया था। और एक मैंने पन्नी ली है ट्रांसपेरेंसी और इस पर मैं ऑयल लगा लूँगी अच्छे से। और दोनों साइड मैंने ऑयल लगाने के बाद में इसे हाथों से ही अच्छे से प्रेस करके ये देखें मैंने अच्छा इसको गोल शेप दे दिया है। और कचौरी कहीं से भी नहीं फटी है, बहुत ही अच्छी टेस्टी कचौरी बनकर तैयार हुई थी। इस तरह से भी आप बना सकते हो, इसमें फटने के चांसेस कम होते हैं और बहुत ही ज़्यादा इजीली बन जाती हैं, ज़्यादा इसमें मेहनत नहीं लगती और फटने का चांस भी कम रहता है, कचौरियाँ कम फटती हैं। तो इस तरह से मैंने फिल करके और इसी तरह से सारी कचौरियाँ बनाई थी और कचौरियाँ मेरी एकदम परफेक्ट बनी थी। ये देखें, बस थोड़ा यहाँ पर ऑयल अच्छे से स्प्रेड करें इस पे और इसके बाद में इसको अच्छे से शेप देते जाएं ताकि ये फटे ना। और ऑयल की वजह से ये अच्छे से शेप में आ जाती है, अच्छे से स्मूथली ये फैलती चली जाती है। ये देखें, और काफ़ी अच्छी मेरी कचौरियाँ बनकर रेडी हुई थी और काफ़ी अच्छा साइज़ मैंने बनाया था, ज़्यादा छोटी भी मैंने नहीं बनाई है। ये देखें, और इस तरह से इजीली ये देखें एकदम बहुत ही प्यारी कचौरियाँ बनकर मेरी रेडी हुई थी। तो सबसे पहले मैंने अपने बेटे को दे दिया था कचौरी बनाकर ताकि वो गरम-गरम खा ले। और वैसे भी वो सॉस के साथ खाता है। और चटनी मैंने अभी नहीं बनाई थी, ग्रीन चटनी मुझे इसके साथ बनानी थी हरी मिर्च की, तो अभी वो मैंने नहीं बनाई थी क्योंकि मेरे हस्बैंड भी मेरी हेल्प करा रहे थे आज, क्योंकि मैं पूरे दिन से लगी हुई थी इन रेसिपीज़ के लिए और घर के बाकी सारे कामों में, जैसे कि मैंने कपड़े वगैरह भी वॉश किए थे मॉर्निंग के टाइम, तो काफ़ी सारे काम थे मेरे पास। और ट्यूशन के लिए भी बच्चे आ गए थे, उनके लिए भी 2 घंटे का टाइम मुझे देना होता है, तो मेरे हस्बैंड ने मेरी हेल्प कराई थी और कचौरियों को फ्राई भी करवाया था, बहुत ज़्यादा हेल्प करवाई थी मेरी। और ये देखें इस तरह से जल्दी जल्दी मैं बनाते जा रही थी और मेरे हस्बैंड फ्राई करने में मेरी हेल्प कर रहे थे। मेरे हस्बैंड बहुत ही ज़्यादा लविंग एंड केयरिंग हैं। अगर मैं बहुत ज़्यादा काम पूरे दिन ऐसा होता है कि ज़्यादा बर्डन हो जाता है काम का, तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बहुत सपोर्टिव हैं, तो मेरी हेल्प करा देते हैं। कभी-कभी अगर ऐसा होता है कि ज़्यादा टाइम हो गया है मुझे खड़े हुए तो मुझे बैक पेन होने लगती है, तो इसलिए मुझे प्रॉब्लम हो जाती है मुझे। और अगर इसी काम को एक बंदा करेगा तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है, और अगर थोड़ी सी हेल्प आपको मिल जाती है तो वही काम बहुत जल्दी से झटपट हो जाता है। तो इसलिए मैंने अपने हस्बैंड के आने के बाद उनको रूह अफ़ज़ा वगैरह बनाकर दे दिया था। उसके बाद में अभी खाना हमने नहीं खाया था, साथ में ही खाते हम खाना। बेटे को हमने खाना खिला दिया था सबसे पहले, उसको गरम-गरम हमने कचौड़ियाँ खिला दी थी। मेरे बेटे ने खाया था सॉस के साथ, उसको सॉस बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अभी फ़िलहाल मैं बनाने लगी थी ग्रीन चटनी। मैंने सबसे पहले दही ऐड किया है, उसके बाद में मैंने हरी मिर्चें ली हैं, इनको मैं अच्छे से वॉश करूँगी और फिर मैंने इन्हें जार में डाल दिया है। और उसके बाद में थोड़ा सा सॉल्ट मैंने इसमें डाला है, that's it, और मैं इसमें कुछ भी नहीं डालूँगी। उसके बाद में मैं इसको ग्राइंड कर दूँगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनके रेडी हुई थी। ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं थी क्योंकि मैंने स्पाइसेस कचौरी में ठीक रखे थे, तो इसलिए मैंने कम ही मिर्चें रखी हैं। और ये देखें, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटनी ये बनकर रेडी हुई थी। और इसी में से थोड़ी सी चटनी मैंने बचाई थी, जो कि हमने शामा टिक्की कबाब वगैरह में यूज़ किया था। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनकर तैयार होती है। और ये देखें, कचौरियाँ और चटनी मेरी रेडी है। एक शामी टिक्की भी एक बनाई थी, बाइट मेरे बेटे ने इसमें से ले लिया था। और ये देखें, इस तरह से पूरी कचौरी के अंदर अच्छे से भर गई है ये फीलिंग चारों तरफ। ऐसा नहीं है कि एक जगह पर इकट्ठा हो जाती है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। और ये चारों तरफ अच्छे से फीलिंग भरकर रेडी हो गई थी और बहुत ही ज़्यादा मज़े की ये कचौरियाँ लग रही थी। इंशाअल्लाह कल आपके साथ कबाब, शामी टिक्की और कोफ्ते की रेसिपी भी शेयर करूँगी, जो कि आज शेयर नहीं कर पाई हूँ आपके साथ। अगर आज की आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो please do like, share, comment and subscribe my YouTube channel. मिलती हूँ नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Dum dum da dum.